है तो। हैलोव भाई- को मैं हो भी आरि दो है। और मैं आज का जो विडियो बनाने जा रहा हूं वच्वास कि बहुत सारे लोग है जो यह नहीं जानते हैं कि करते हैं तो कौन सा फुटबॉल से खेलना चाहिए कौन सा फुटबॉल से नहीं खेलना चाहिए और कौन सा फुटबॉल परफेक्ट होता है कौन सा नहीं होता है तो आज मैं आप लोगों पता हूंगा कौन सा फुटबॉल से आप लोगों खेलना चाहिए जिससे कि आप और आपनों को दिखाता हूं कौन सा फ्रीम साफ ह्रीजाना चाहिए तो हलो जो कि मैं फ्रीश्टैल के लिए यूज करता हूं और लगबंगा सिथीन से चारे से फ्रीस्टैल के लिए यूज कर रहां और इसका बहुत सारा बेनिफिट है जिसमें सबसे बड़ा बेनिफिट है कि हलका होता है जो किसको फिफा 2018 में वर्ल्लकॉप में यूज किया गया गया एक पुड़ और इसमें इसका जो ग्रीप बहुत तगड़ा है तगड़ा इन असंस मतलब जब आप फ्रीस्टाइल करेंगे तो नॉर्मल फुड़ा से करेंगे तो इसमें ग्रीप नहीं रहता है जिसके वह से आपको sleeping problem होती है जिसलीप करता है आपका पैर में पुड़ा और जो कि मैंने मिश्टिक किया अपने जब में अपना प्रीस्टाइल करता था तो बहुत मुझे एफिस करना पड़ा कोई ब बहुत सारे एमोजवन पर महजूद है जो कि आप मत लीजिए अपने पहचानने कभी मैं आपको तरीका बता जो कैसे पचाना जाता है तो अगर देखिए अगर ये फुड़ा आप यूज करेंगे तो मैं आपको सबसे पहले दिखाता है इसका ग्रीप कहा होता है जो छोट कि खोटी चोटी सी ग्रीप होती है चोटी चोटी सी एक लाइनिंग दिया होता है जो कि घृप है अपर ठीक है और इसका बनिफिट आपको तब पता चलेगा जब आप वो फुड़ा से खेलेंगे ये फुड़ा से खेलेंगे तो चाहे आप इससे फुड़ा लीखेले तो इसका बाड़ा पहचानने का ंडिया में तरीका यह है आप तभी भी देखे हैं कि अब्सक्राइब यह सेला हूँ नियह और मैक्सिमम इंडिया में पता था में अबढ़ा है तो का अवे दीया जाता था और सेम इसका कॉपी मिलता ता मंगर ऊहील फूबल नहीं है तो आपको बेसिकली सबसे फर्स्ट यहान देना है कि सीला हुआ नहीं होना चाहिए और अगर सीला हुआ हुआ तो समझ लेजिए और रियल फुर्बॉल नहीं है और मैं इसका प्राइज बताता हुआ इसका प्राइज लग बग आता है मैंने जो जिस्काउंट में लिया था सारे तीन अजार से चारह आर के बीच में आप बोलेगे तर में लिंक भी डाल दूँगा और कोई बात पुछ ना हो तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं और मैं आप इसका बेनिफिट पता चलेगा जब आप एक लॉंग टर्म में आप पुरवल कहरें तो अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक सिटार नहीं लगा तो नहीं लगा तो इस लाइक और क्या नहीं अच्छा लगा तो यहों कमेंट करके बता हैं